दोस्तों, आज के समय में पूरी दुनिया में किसी भी बड़े अपराध में अपराधी को सजा देने के लिए मौत की सजा ही अंतिम सजा है लेकिन हम इतिहास की बात करें तो इतिहास में अपराधों को लेकर ऐसी कई ख़तरनाक सजाए हैं जिनके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे पुराने समय में दुनिया भर मिक्के हर देश में म्रत्यु दंड देने के कई विधान थे इन तरीकों में अपराधियों को मारने से ज़्यादा उनको लंबे समय तक दर्द दिया जाता था जी हाँ हम बात करने जा रहे हैं प्राचीन इतिहास में दी जाने वाली पांच ऐसी सजाओं के बारे में जिनें अब दुनिया में पूरी तरह से बंद कर दिया गया है इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साती साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आप हमारे आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें नमबर एक दरेक दरेक इतिहास में अपराधियों को दी जाने वाली सबसे ज़्यादा खतरनाक सजाओं में से एक है इस सजा में अपराधी को लकडी के एक चौकोर फ्रेम में दोसी के दोनों हाथ और दोनों पैरों को जंजीरों से बांध दिया जाता है और फ्रेम पर लगे पुलियों और रोलर की मदद से उन्हें तब तक खीचा जाता था जब तक की सरीर फट ना जाए इस सजा का इस्तिमाल अपराधी के गुप्त सूचनाय उगलवाने के कारे के लिए किया जाता था प्राचीन काल में चूहों का उप्योग करके अपराधीयों को मारने की सजा को रैट मेथट कहा जाता था इस प्रक्रिया में चूहों को एक पिंजरे में रखा जाता था उस पिंजरे का मुँ एक तरफ खुला होता था जो अपराधी के पेट पर बांद दिया जाता था और अब भिज़रे को बाहर की तरफ से तब तक गर्म किया जाता था जब तक कि चुहे अपरादी के पेट को फार कर बाहर ना आ जाए इस सजा को स्कीनिंग सजा भी कहा जाता था वैसे तो या मरे हुए जानवरों की खाल निकालने का तरीका है पर प्राचीन समय में जिंदा इंसानों पर इस सजा का प्रयोग किया जाता था जिंदा इंसान की खाल को तब तक खीचा जाता था जब तक कि उसका मास और हड़ियां दिखने ना लगे इस प्रक्रिया को करने में तीन दिन लग जाते थे यानि तीन दिन तक अपरादी इस प्रक्रिया के दर्द को जीनता था और आखिर में उसकी दर्दनाक मौत हो जाती थी नमबर चार दा ब्रेजन बुल प्राचीन ग्रीकों के द्वारा डिजाइन की गए इस सजा को दा ब्रेजन बुल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें कास की धातु से बना हुआ एक बैल का डिजाइन होता था जिसमें अपरादी को अंदर बंद कर दिया जाता था और उस बैल के पुतले के नीचे से आग लगा दी जाती थी और अपरादी को जिन्दा ही भूना जाता था इस उपकरण में ऐसी प्रणाली भी थी जो इनसान की चीक को संगीत में बदलती थी और बाहर बैठे लोग संगीत का आनंद लेते थी ये सजा सबसे ज़्यादा खतरनाक थी इसे रोमानिया के संकी राजा व्लाद दा ड्रैकुला ने अपने राज के गुनागारों को देने के लिए बनाई थी जिसमें एक नुकीले लोहे की सरीय या पोल या भाले को अपरादी के सरीर के गुपतांगों के छेदों में से गुसाया जाता था जब तक वा अपरादी के सरीर को चीरता हुआ उसके मुँसे बाहर न निकले और जब भाला सरीर से आरपार हो जाता था तब उसी स्थित में परादी को लटका दिया जाता था उस समय या सजा बलातकार के आरूपियों को दी जाती थी जो कि अब तक की दी जाने वाली सबसे खतरनाक सजाओं में से लिख है दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हूँ कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आप मारे आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकते